Students, welcome to my channel Edu Villa Point. और आज हम लोग करने जा रहे हैं Worksheet नंबर 111, जो कि Class 5 इंग्लिश की वर्कशीट होगी। तो चलिए इंग्लिश की वर्कशीट में हमें क्या देखना है, तो ये टेक्स्ट बुक से लिया गया मैरीगोल्ड से, और चैप्टर है यूनिट 7 गुलिवर्स ट्रेवल्स, मतलब गुलिवर की यात्राएँ। तो आपने गुलिवर की यात्राओं का काफ़ी इंजॉय किया होगा, क्योंकि गुलिवर की जो यात्रा थी यह काफ़ी इंजॉयफुल थी और यह प्रसिद्ध कहानी भी है। ये जो स्टोरी है काफ़ी प्रचलित है और बहुत सारे लोग इस स्टोरी को जानते हैं और जो नहीं जानते हैं वो बहुत चाव से इस स्टोरी को सुनते हैं। तो आई होप आप लोगों ने भी बहुत ही चाव से इसे पढ़ा और सुना होगा। तो लेट्स वी, हमें कुछ अब इससे संबंधित ग्रामर के टॉपिक्स हैं जो कि देख लेने हैं। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। करा व्हाट ए लवली डे, कितना अच्छा दिन है, कितना प्यारा दिन है आज। और you must have enjoyed the story of Gulliver, आपने निश्चित ही गुलिवर की जो स्टोरी है उसको एंजॉय किया होगा। मैंने आपको पहले ही बताया है कि गुलिवर की स्टोरी काफ़ी एंजॉयफुल थी, तो आप लोग इसको एंजॉय ज़रूर किए होइएगा। Here are two sentences from the story, यहाँ दो सेंटेंस वाक्य स्टोरी से लिए गए हैं। Can you spot the adjectives, क्या आप इसके एडजेक्टिव्स को बता सकते हैं? तो इसमें से हमें एडजेक्टिव को लेना है, कौन सा एडजेक्टिव है। और ये जो सेंटेंस हैं ये दोनों सेंटेंस आपके स्टोरी से ही लिए गए हैं, तो निश्चित आप इन सेंटेंसेस से परिचित होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। The gent's voice was louder than a trumpet, वहाँ जो जेंट्स का वॉइस था उसका ट्रम्पेट के वॉइस से लाउडर था, मतलब ज़्यादा निकलता था। तो यहाँ आप लाउडर शब्द देखिएगा, ये क्या है, एडजेक्टिव है। तो नेक्स्ट है the cat was larger than the than an ox, यहाँ जो बिल्ली थी वह बैल से बड़ी थी। द कैट वाज लार्जर, बिल्ली उससे बड़ी थी बैल से। तो यहाँ दो वर्ड आते हैं एडजेक्टिव के, एक लाउडर आ रहा है और दूसरा लार्जर आ रहा है। ये दोनों एडजेक्टिव हैं और आज की वर्कशीट में हमें एडजेक्टिव ही सीखने हैं, देखने हैं कि हमें किस तरह से हम एडजेक्टिव को सॉर्ट आउट कर पाते हैं और उन्हें पहचान पाते हैं। तो हमें एडजेक्टिव पहचानना है और उससे रिलेटेड कुछ प्रश्नों को सॉल्व करना है। चलिए, करा है did you notice that the gent's voice has been compared with that of a trumpet and the cat's size has been compared with that of an ox. करा क्या आपने नोटिस किया है कि जेंट्स की जो वॉइस है इसको कंपेयर किया गया, कंपेयर का मतलब तुलना किया गया है किससे, with that of a trumpet, और एक ट्रम्पेट से। ट्रम्पेट जानते हैं, ट्रम्पेट को बोलते हैं, तुरही को बोलते हैं। तुरही एक वाद्य यंत्र होता है, बजाने वाला यंत्र होता है, तो उसको ट्रम्पेट बोलते हैं, ट्रम्पेट बोलते हैं। तो है जेंट्स की जो वॉइस थी इसकी तुलना की गई है ट्रम्पेट के वॉइस से, और the cat's size has been compared with that of an ox, और यहाँ जो बिल्ली की जो साइज है उसको भी कंपेयर की गई है ऑक्स से, बैल की साइज से। इन दोनों में जो कंपेयर हुआ, तुलना हुआ है, तो यही जो तुलनात्मक शब्द आया है लाउडर और लार्जर, ये एडजेक्टिव शब्द हैं और इन इन्हीं शब्दों को हमें पहचानना है। When we were compare two or more nouns, कह रहा है कि जब हम ए दो और या उससे अधिक नाउन्स के बीच कंपेयर करते हैं, तुलना करते हैं, the degree of adjectives change, तो एडजेक्टिव की जो डिग्री होती है वह चेंज हो जाती है। तो आप एडजेक्टिव की डिग्री से परिचित हैं। यहाँ तीन तरह की डिग्री होती है, आप देख लीजिएगा, थोड़ा सा इसको नीचे देखना जरूरी है। पहला तो एडजेक्टिव होता है जो अपने पॉजिटिव फॉर्म में होता है, उसके बाद कंपैरेटिव होता है, फिर सुपरलेटिव होता है। तो जो एडजेक्टिव फॉर्म में होता है तो वह सीधा वर्ड होता है, जैसे आप देख रहे हैं सिंपल वर्ड होता है कोल्ड। कोल्ड मीन्स क्या होता है, ठंडा। उसके बाद जो कंपैरेटिव होता है तो कंपैरेटिव में इसका जो फॉर्म है वह चेंज हो जाता है, तो कोल्ड से कोल्डर हो जाता है, मतलब उससे ठंडा, उससे ठंडा, ओके। और उसके बाद हो जाता है सुपरलेटिव। सुपरलेटिव में इसमें ई एस टी लग जाता है, तो यह हो जाता है कोल्डेस्ट। कोल्डेस्ट, कोल्डेस्ट मीन्स सबसे ठंडा। तो यह है ऑब्जेक्टिव के डिग्री चेंज होने का फॉर्म। तो आपने देखा है कि ऊपर क्या कहा जा रहा है, ऊपर कहा जा रहा है कि जब दो नाउन या उससे अधिक नाउन के बीच कंपैरिजन किया जाता है, कंपेयर किया जाता है, तो एडजेक्टिव के डिग्री चेंज हो जाते हैं। तो आपने देखा है, मैंने आपको इसलिए दिखाया कि ऑब्जेक्टिव के डिग्री कैसे चेंज होते हैं उसको देखिए। कोल्ड है तो कंपैरेटिव होगा तो कोल्डर हो जाएगा, फिर सुपरलेटिव अगर उसमें लगेगा तो कोल्डेस्ट हो जाएगा। तो इस तरह से ऑब्जेक्टिव के डिग्री चेंज होते रहते हैं। चलिए पुनः हम उस जगह पर चलते हैं।
हाँ, when we compare two or more nouns, पुनः हम देखते हैं कि जब हम दो या उससे अधिक नाउन्स के बीच कंपेयर करते हैं, the degree of adjective changes, adjective की जो डिग्री है वह चेंज हो जाती है, जैसा कि मैंने आपको दिखाया। लुक एट द सेंटेंसेज, आप इन सेंटेंसेज को देखिए गिवन बिलो, जो नीचे दिए गए हैं, and then fill in the blanks with the correct form of adjective. और इसमें आप जो एडजेक्टिव का करेक्ट फॉर्म होगा, एडजेक्टिव होगा, कंपैरेटिव होगा, सुपरलेटिव होगा, उसको आप फिल करेंगे। तो यहाँ एक सेंटेंस दिया गया है, Sonam is a tall girl, Sonam एक लंबी लड़की है। तो tall is the adjective, tall क्या है, टाल एडजेक्टिव है, तो यहाँ एक एडजेक्टिव लग गया टाल। इसके बाद देखिए यहाँ है कि Sania is taller than Sonam. अब सानिया और सोनम के बीच कंपैरिजन हो रहा है, comparison between height of Sania and Sonam. यहाँ हाइट की कंपैरिजन हो रही है जो कि सानिया और सोनम, मतलब दो लोगों के बीच हो रहा है, तो इसमें कंपैरेटिव डिग्री लगेगा। तो टाल का कंपैरेटिव क्या होता है, टालर। यहाँ आपने देखा है टाल है और टाल का कंपैरेटिव क्या होगा, टालर होगा। तो टालर यहाँ लग गया है कि Sania is taller than Sonam, Sania Sonam से टालर है, मतलब उससे ज़्यादा लंबी है, कंपैरिजन हो गया। और नेक्स्ट है Nancy is the tallest girl in the class. अब नैन्सी क्लास में सबसे ज़्यादा टॉलेस्ट है, मतलब कि वह सबसे बड़ी है। तो comparison among all the girls in the class, यहाँ उसका जो कंपैरिजन हो रहा है क्लास के सभी गर्ल्स के साथ हो रहा है, इसलिए इसमें सुपरलेटिव डिग्री लगेगा, सुपरलेटिव डिग्री। तो टाल का सुपरलेटिव क्या होता है, टालेस्ट होता है, तो इसलिए यहाँ टालेस्ट का उपयोग किया गया है कि Nancy is the tallest girl in the class. तो यहाँ आपने देखा कि वह सुपरलेटिव है, मतलब सबसे सुपर है, तो सबसे सुपर है तो सुपरलेटिव डिग्री लग गया। यहाँ इन दोनों के बीच कंपेयर हो रहा था तो यहाँ कंपैरेटिव डिग्री लगा और यहाँ जनरल एडजेक्टिव लगा, पॉजिटिव डिग्री लगा। तो चलिए अब हम नेक्स्ट देखते हैं जिसमें कि हमें फिल करना है। तो यहाँ एक सेंटेंस दिया गया है, a bear is a dash animal. तो यहाँ हम क्या लगाएंगे, यहाँ किसी के साथ किसी भी तरह का कोई कंपेयर या कंपेरिजन नहीं हो रहा है, तो यहाँ हम बिग लगाएंगे। A bear is a big animal.
समझ गए? यहाँ हम फिल करेंगे बिग। उसके बाद नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट में है कि a camel is dash than a bear. अब यहाँ कंपेरिजन हो रहा है, कैमल और बियर के बीच में कंपेयर हो रहा है, कंपेरिजन हो रहा है, और यहाँ दो ही हैं, तो इसलिए यहाँ हम लोग कंपैरेटिव डिग्री, मतलब इस कंपैरेटिव डिग्री का प्रयोग करेंगे। तो कैमल इज क्या लिखेंगे, बिग का क्या होगा, बिग का बिगर, बिग का कंपैरेटिव क्या होगा, बिगर होगा। तो कैमल इज बिगर, यहाँ लिखेंगे हम bigger. Camel is bigger than bear, camel bear से बड़ा होता है। तो समझ लिए, इसमें हम लोगों ने एडजेक्टिव लगाया, इसमें कंपैरेटिव, कंपैरेटिव लगाया, और नेक्स्ट देखते हैं हमें क्या लगाना है। An elephant is the dash animal of all, मतलब कि सब में हाथी क्या है, तो जब सबसे सबके साथ ऑफ ऑल सबके साथ इसका कंपैरिजन हो रहा है तो इसका मतलब सुपरलेटिव है, सबसे सुपर है। तो जब सबसे सुपर है तो इसमें सुपरलेटिव डिग्री लगेगी और वह हो जाएगा बिगेस्ट। बिग का सुपरलेटिव क्या होता है, बिगेस्ट होता है। तो यहाँ हम बिगेस्ट लिखेंगे। An elephant is the biggest animal of all, यहाँ सुपरलेटिव डिग्री में बिगेस्ट लिखेंगे कि an elephant is the biggest animal of all, एक हाथी सभी जानवरों में सबसे बड़ी होती है। ठीक, इतना तो समझ गए बच्चे। अब नेक्स्ट है now fill the chart by using the correct form of adjectives. Adjectives के करेक्ट फॉर्म, करेक्ट फॉर्म से यहाँ आपको इस चार्ट को पूरा करना है। तो इसके लिए यहाँ एक उदाहरण भी दिया गया है, एग्जाम्पल है। आप आइसक्रीम देख रहे हो ना, ये सबसे छोटी है तो यहाँ क्या लिखा है, क्लेवर। उसके बाद क्या है, ये इससे बड़ी है तो क्लेवरर, और ये सबसे बड़ी है तो क्लेवरेस्ट। मतलब कि आप यहाँ एडजेक्टिव, कंपैरेटिव और सुपरलेटिव को बहुत आराम से देख सकते हो। जो सबसे बड़ी होती है, सब जिसकी तुलना सबके साथ की जाती है तो उसमें सुपरलेटिव लगता है। किस जिसकी तुलना किसी एक दो, दो के साथ की जाती है तो उसमें कंपैरेटिव लगता है, और जिसकी कोई तुलना ही नहीं है तो वो एडजेक्टिव फॉर्म में रहता है। तो यहाँ आप एडजेक्टिव फॉर्म में देख रहे हैं फास्ट है और सुपरलेटिव में फास्टेस्ट है, तो यहाँ क्या लगेगा, फास्टर होगा। यहाँ क्या होगा, फास्टर। यहाँ कंपैरेटिव डिग्री होगा और वह होगा फास्टर, फास्ट में ई आर जुट जाएगा। उसके बाद है कोल्ड, कोल्डर, मतलब यहाँ एडजेक्टिव और कंपैरेटिव दिया हुआ है, सुपरलेटिव नहीं है। तो आप जानते हैं कोल्ड, कोल्डर और सुपरलेटिव क्या होगा इसका, तो कोल्डेस्ट। तो आप इसमें कोल्डेस्ट लिखोगे।
नेक्स्ट है लॉन्ग लॉन्गर, तो आप जानते हैं कि इसमें होगा लॉन्गेस्ट, हो गया। उसके बाद है रिच रिचेस्ट, तो रिचर नहीं है तो इसमें हो जाएगा रिचर, समझ गया ना। तो आपने इसको फिल कर लिया। अब नेक्स्ट आगे देखते हैं। यहाँ आपको एक और चीज़ बता रहा है कि जो कंपैरेटिव होगा तो उसमें देन का प्रयोग होगा और उसके बाद जो सुपरलेटिव होगा तो उसमें द का प्रयोग होगा। मतलब कि अगर टॉलेस्ट होगा तो द टॉलेस्ट, टॉलर होगा तो टॉलर देन, समझ गए आप। तो इस तरह से हमें इसको यूज करते हुए यहाँ correct form of adjective given in the bracket, जो ब्रैकेट में करेक्ट फॉर्म है एडजेक्टिव का उसको हमें पुट करना है। तो चलिए देखते हैं अब क्या क्या होगा। यहाँ है कि Pinocchio has a long nose, यहाँ लॉन्ग होगा तो हम इसको लिखेंगे लॉन्ग, क्योंकि यहाँ किसी के साथ कोई तुलना नहीं हो रही है, तो Pinocchio has a long nose. Next है Hari is the boy in the class, यहाँ द है और पूरी क्लास में इसकी तुलना हो रही है तो हम क्या लिखेंगे, स्मार्टेस्ट लिखेंगे, क्योंकि यहाँ स्मार्ट, स्मार्ट और स्मार्टेस्ट है तो स्मार्टेस्ट, तो इसकी पूरी क्लास के साथ तुलना हो रही है तो यहाँ सुपरलेटिव डिग्री लगेगी, इसलिए हम लोग यहाँ स्मार्टेस्ट लिखेंगे। हो गया। अब नेक्स्ट है सी देखते हैं। सी में है I am stronger, क्योंकि यहाँ देन लगा हुआ है, आप देख रहे हैं कंपैरेटिव में देन का प्रयोग होता है, तो I am stronger than Ravi, मैं रवि से ज़्यादा मजबूत हूँ, स्ट्रॉन्गर देन रवि। अब उसके बाद नेक्स्ट है डी है, तो डी में mango is sweeter than lime, क्योंकि यहाँ भी देन है और लाइम के साथ इसकी तुलना हो रही है तो मैंगो इज स्वीटर, यहाँ होगा sweeter, mango is sweeter than lime. उसके बाद है E, your voice is louder than my voice, यहाँ लाउडर होगा क्योंकि यहाँ भी देन का प्रयोग हुआ है तो यहाँ होगा louder, your voice is louder than my voice. तो हमने समझ लिया किस तरह से हम एडजेक्टिव के डिग्रियों को चेंज करते हैं और कंपैरिजन के समय उनकी तुलना को दिखाते हैं। तो यहाँ अभिभावकों के लिए एक सुझाव है कि परिवार के सभी सदस्यों की ऊंचाई नाप कर बच्चों को उनमें तुलना करने का मौका दें। तो चलिए बच्चों, ये थी आपकी वर्कशीट और आई होप आपने वर्कशीट बहुत अच्छे ढंग से समझ लिया होगा। तो अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट और अपने दोस्तों के बीच शेयर जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वर्कशीट में। Thank you.